Children's Bible club के साथ में जुड़कर Hebrew सीखने वाले सभी विश्वासियों को शालोम। पवित्र शास्त्र Bible में लिखा है, मैंने तुम्हें नाम लेकर के पुकारा है, तुम मेरे ही हो। परमेश्वर पिता के लिए किसी भी व्यक्ति का नाम बहुत ही आवश्यक है, बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार तो यह हुआ है कि परमेश्वर ने लोगों के नाम भी बदल दिए। शिमोन का नाम उन्होंने कहा पतरस होगा, अब्राम का नाम उन्होंने abraham रख दिया, और फिर उसके बाद में हम देखते हैं याकूब का नाम उन्होंने इज़राइल रख दिया। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास, क्योंकि हम इन दिनों में सीख रहे हैं Bible के यही चिर परिचित नामों को इब्री भाषा में कैसे लिखा जाता है, कैसे बोला जाता है। आओ हम सीखें इब्रानी भाषा। आदम से प्रभु यीशु तक की वंशावली के अंतर्गत आज हम लोग तीसरा भाग देखेंगे। पहले भाग में हमने आदम से लेकर नोहा तक और दूसरे भाग में शेम से लेकर अब्राम तक देखा था। तीसरे भाग को आरंभ करेंगे। अब्राम का नाम परमेश्वर ने बदल करके abraham रख दिया। अब वो केवल उन्नत पिता नहीं, परंतु abraham हो गया है और इसे Hebrew स्क्रिप्ट में यूँ लिखा जाता है। आलिफ के नीचे आ की मात्रा, बेत, और उसके बाद में रेश में आ की मात्रा, हे के नीचे आ की मात्रा और फाइनल मेम, और इसका उच्चारण भी होता है abraham, abraham, और इसका अर्थ होता है जातियों का पिता, यानी जाति जातियों का पिता, फादर ऑफ नेशंस। बहुत बड़ी आशीष परमेश्वर ने अब्राम को दी थी, abraham में उसका नाम बदलकर। abraham का एक पुत्र था इसहाक, isaac, और इसहाक को इब्री स्क्रिप्ट में यूँ लिखा जाता है। योद है जिसके नीचे एक सिंगल डॉट है, मतलब ये हो गया ई, सादे है और सरल उच्चारण के साथ में, उसके बाद में खेत है आ की मात्रा के साथ, और उसके बाद में कुफ, तो ये हो गया ई स खा क, इसहाक। और ह को भी थोड़ा गले में पीछे से पुकार करके आपको कहना है अगर इब्री का सही उच्चारण बोलना चाहते हैं तो। और इसहाक शब्द का अर्थ होता है आनंदित हो जाना, मतलब हंसना, और ये इसहाक का नाम का अर्थ है आनंद या हंसना।
जो तस्वीर यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, आपको वो घटना भी याद आ रही होगी जब abraham अपने बेटे isaac को मोरिया पर्वत पर लेकर के जाता है और उसमें भी एक खास जगह को जो परमेश्वर उसे बताता है, वहाँ वेदी बनाता है और रास्ते में उसका जवान बेटा उससे पूछ लेता है, पिताजी हमने बलि करने के लिए लकड़ियाँ भी रख ली हैं और धारदार चाकू भी है और आग भी है, लेकिन बलिदान का मेमना कहाँ है? तब परमेश्वर के प्रबंध को ध्यान में रखते हुए abraham ने अपने बेटे से कहा था, यहोवा यिरे, यानी परमेश्वर इस बात का प्रबंध करेगा। isaac का बेटा, जिसे हम लोग उस नाम से जानते हैं और उसका अर्थ समझते हैं कि अड़ंगा डालने वाला, और वो एक बार अपने रास्ते पर था, भाग के जा रहा था कहीं और एक जगह सिर टिका करके सो जाता है। तब उस स्थान पर एक स्वप्न देखता है, मानो दर्शन हो, और उसमें वह स्वर्ग तक की सीढ़ी को देखता है और उसमें से स्वर्गदूत उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं। इस प्रकार से बड़ा अद्भुत दृश्य उसके स्वप्न में दिखाई दिया था। जी हाँ, अंग्रेजी में इसे jacob पुकारते हैं, हिंदी में याकूब शब्द है और इसे Hebrew स्क्रिप्ट में यूँ लिखा जाता है। योद के नीचे आ की मात्रा मतलब या, याइन में आ की मात्रा, कोफ में ऊपर डॉट डला है और फिर उसके बाद में ब, इसका उच्चारण हो जाएगा याकोब, याकोब। और इसका अर्थ केवल अड़ंगा डालने वाला ऐसा नहीं है, परंतु लड़ करके प्रबल हो रहा है जो सामर्थी राजकुमार। और आपको याद होगा कि परमेश्वर याकूब का भी नाम बदल देता है और उसका नाम बाद में इस्राएल हो जाता है। वो परमेश्वर बड़ी अद्भुत आशीषें देता है जब जब वो नाम बदल देता है। तो याकूब है जो लड़ करके प्रबल हुआ, प्रभु परमेश्वर के साथ में मानो कुश्ती लड़ा उसने और वो सामर्थी राजकुमार इज़राइल बना। याकूब का बेटा या इज़राइल के जो बारह बेटे हैं उसमें से बारह बेटों में से एक बेटे का नाम, और मैं फिर आपको बता दूँ, मैं केवल उस बेटे का नाम ले रहा हूँ जो प्रभु यीशु की वंशावली में नजर आते हैं, और उनका बेटा यहूदा, इंग्लिश में judah शब्द लिखा है और इसको Hebrew स्क्रिप्ट में यूँ लिखना है। योद के नीचे दो वर्टिकल डॉट्स, मतलब उच्चारण हुआ य, फिर हे है और उसके बाद में वाव के बाद बीच की बिंदु है, मतलब ऊ की मात्रा, यानी ये बन जाएगा हु, और दालेत के नीचे आ की मात्रा और फिर एक बार हे है, ह, तो इसका उच्चारण हो जाएगा यहूदा, यहूदा बोलते समय यहूदा है तो बहुत अधिक ह पे स्ट्रेस नहीं लाना है अंतिम वाले पर, फिर भी उच्चारण में ह निकल कर आता है, यहूदा। और इसका अर्थ होता है परमेश्वर की स्तुति करने वाला, परमेश्वर की स्तुति करने वाला। और ये तस्वीर से आपको वो घटना याद आ रही होगी जहाँ पर यहूदा और तामार वहाँ पर हैं और उन्हीं के द्वारा जो संतान उत्पन्न होती है वो प्रभु यीशु की वंशावली में नज़र आती है। और उनको संतान जो हुई थी, ये देखिए <laughs> बड़े प्यारे प्यारे से हैं। और हम लोग साधारणतः समझते हैं कि Bible में केवल एक ही जुड़वां बच्चे मिलते हैं, याकूब और एसाव, लेकिन अगर आप उत्पत्ति के अड़तीसवें अध्याय को ध्यान से पढ़ेंगे तो पता लगेगा कि यहाँ पर भी जुड़वां बच्चे पैदा होते हैं जो यहूदा के हैं, और उनमें से एक प्रभु यीशु की वंशावली में भी नजर आता है और वो है नाम पेरेस। और इसको Hebrew स्क्रिप्ट में यूँ लिखना है और यहाँ पर है पे ए की मात्रा के साथ, रेश है ए की मात्रा के साथ और फिर फाइनल सादे है। तो इसको आप कैसे पढ़ेंगे? पेरेज, पेरेज इस प्रकार से है। और इसका अर्थ होता है तोड़कर बाहर आना। यदि इनके जन्म की घटना को भी आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि इसका नाम पेरेज क्यों है या तोड़ करके बाहर आने वाला क्यों है। पेरेस के बाद में जो नाम में वंशावली में मिलता है वो है हेज़रोन का। हिंदी में इसे हिस्रोन शब्द कहा गया है और इसे इब्री में यूँ लिखते हैं। खेत है एक ही मात्रा के साथ, सादे है सरल उच्चारण, रेश है जिसमें ओ की मात्रा लगी हुई है और फाइनल नून है। और इसको पढ़ेंगे कैसे? हेज़रोन, हेज़रोन इस प्रकार से इसका उच्चारण है और इसका अर्थ होता है दीवारों से घिरा हुआ, दीवारों से घिरा हुआ। और हेज़रोन के बाद में हमें नजर आता है राम, और दृश्य बता रहा है कि मिस्र में जा चुके हैं, वहां जाकर के रह रहे हैं। और पिछली तस्वीर में आपने देखा था भेड़ बकरी चराने वाला बन गया था हेज़रोन। और अब राम को हम देखते हैं। और राम शब्द को किस तरीके से लिखना है, एकदम सरल है। रेश के नीचे आ की मात्रा और फाइनल मेम, और इस शब्द का उच्चारण भी वैसा ही है, राम, राम। और र के उच्चारण पे ध्यान देना, आप उसको पीछे से कह रहे हैं, मतलब राम। हाँ, हिंदी में राम बोलेंगे लेकिन इब्री में राम। और इसका अर्थ होता है बहुत ऊंचा, बहुत ऊंचा। राम शब्द का अर्थ है बहुत ऊंचा। और राम का बेटा जो हुआ था वो है अमीनादाब।
अमीनादाब। अब ऐसा लग रहा है कि मिस्र में पहुंच गए और वहां पर जाकर के बहुत श्रम लिया जा रहा है और गुलामों की तरह काम लिया जा रहा है जो इब्री लोग थे उन लोगों से। तो अमीनादाब को किस तरीके से लिखना है? आईन के नीचे आ की मात्रा है, मेम के नीचे एक बिंदु है, मतलब मी हो गया, योद के बाद में नून है आ की मात्रा के साथ, दालेत है आ की मात्रा के साथ और फिर एक बार बेत है। और इसको हम लोग Hebrew में कैसा पढ़ेंगे? बिल्कुल वैसा ही जैसे हमने हिंदी में बोला था, अमीनादाब। अमीनादाब शब्द का अर्थ होता है जो राजा की संतान है। आज हम लोगों के साथ में मुर्तिजापुर के भाई, क्या नाम बताया आपने?
इवान।
ईवान। ईवान यहाँ पर है। आप कितने साल के हैं?
दस साल का।
दस साल के हैं। और genealogy of Jesus में से एक छोटा पार्ट बोल करके बताएंगे।
Adam, Seth, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Hanok, Methuselah, Lamech, Noah, Shem, Arphaxad, Shelah, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terah, Abraham, Isaac, Jacob, Judah, Hezron, Hezron, Ram, Amminadab, Nahshon, Salmon, Boaz, Obed, Jishai, David.
Wonderful, thank you. हम ये आशा करते हैं कि आप लोग अपनी डायरी लेकर के इन सारे नामों की सूची क्रमवार बना रहे हैं और साथ ही इब्री भाषा में कैसे लिखा जाता है और इनका उच्चारण कैसे किया जाता है। और जब ये सारे नाम आदम से लेकर यीशु तक बोले जाएंगे तब आप जानेंगे कि वास्तव में आप क्या कह रहे हैं।